नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने channel MathIQbyJatin पे। आज के इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको DRDO की तरफ से एमएससी मैथ के रिगार्डिंग जॉब्स निकली हैं उसके बारे में बताऊंगा। सबसे पहले आप यहाँ पे इसकी क्लोजिंग डेट पे मत जाइएगा, इसकी क्लोजिंग डेट एक्सटेंड हो चुकी है, सतारह अगस्त हो चुकी है, तो आप अभी भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, ठीक है। जिन्होंने फॉर्म नहीं फिल करा वो उसको अभी भी भर सकते हैं। और सबसे बड़ी खास बात इस जॉब की जो आपको होगा वो सिर्फ इंटरव्यू बेस है, इसके अंदर आपका किसी भी तरह का रिटर्न पेपर नहीं लिया जाएगा। आपका इंटरव्यू होगा और उसके अंदर आपको इंटरव्यू के अंदर अगर आप सिलेक्ट होते हो तो आपको डायरेक्ट जॉब प्रोवाइड करवाई जाएगी। और सबसे बड़ी खास बात ये, ये लेवल टेन पे स्केल के हिसाब से आपको छप्पन हज़ार सौ पर मंथ आपकी इसके अंदर इनकम होगी। अगर इसके अंदर आप अपना एच आर इंक्लूड कर दें तो अस्सी हज़ार रुपये पर मंथ आपकी इसके अंदर इनकम चली जाएगी, इनकम आपकी जाएगी। तो आइए देखते हैं इसकी क्या क्वालिफिकेशन हैगी है आपको एमएससी मैथ के अंदर इसके अंदर जॉब लेने के लिए। आपके पास हाँ ये रहा, ये आ गया आपका Mathematics. Mathematics के लिए टोटल चार जॉब्स आपके निकली गई हैं, ठीक है। चार जॉब्स हैगी हैं जिसके अंदर आपको दो, दो जॉब तो जर्नल वास्ते हो गई और एक ओबीसी और एक, एक ओबीसी हो गया और एक एससी और एक एसटी के हिसाब से आपके पास यहाँ पे जॉब्स आपको प्रोवाइड करवाई गई हैगी हैं। मेन बात ये हैगी है कि इसकी क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। एक तो आपको अपनी एमएससी की डिग्री, ठीक है, एमएससी की डिग्री और साथ में आपको अपना गेट का स्कोर, ये नेसेसरी है फ्रेंड्स। आपको एक तो एमएससी की डिग्री एक तो वो चाहिए और साथ ही साथ आपको गेट स्कोर भी चाहिए। अगर आपको गेट स्कोर चाहिए तो आप इसके लिए एलिजिबल है क्या। और एमएससी किस तरह, अगर आपने मैथमेटिक्स करी हो, अप्लाइड Mathematics करी हो या Mathematics एंड कंप्यूटिंग करी हो, किसी भी तरह की आपने Mathematics की मतलब कि डिग्री हासिल करी हो तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है फ्रेंड्स, ऐसी जॉब्स बार बार नहीं आती, तो मैं ज़रूरी पर्सनल रेकमेंड करूँगा आपको इस फॉर्म को आपको भरना चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं इसके एज लिमिट की, देख लेते हैं। इसके अंदर जो एज लिमिट हैगी है वो जनरल कैटेगरी के लिए है अट्ठाईस साल, मतलब जनरल कैटेगरी को अट्ठाईस साल से ज़्यादा उम्र नहीं होनी चाहिए। ओबीसी की इकतीस और एससी एसटी की तैंतीस साल, इससे ज़्यादा इनकी उम्र नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और जो हमारा था वो पार्ट टू के अंदर आता था, जो हमारी जॉब हैगी है उसके अंदर इन्होंने स्पेशल मेंशन करा हुआ है candidate should possess the requisite essential qualification along with the valid GATE score. मतलब कि आपके दो हज़ार अठारह, उन्नीस या दो हज़ार बीस इन तीनों में से आपके पास एक गेट क्वालिफिकेशन डिग्री होनी ज़रूरी है, ठीक है। अगर आपने ये इसके बाद आप इनकी पोर्टल पे आप यहाँ पे साइट पे जाके इसका फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। आप इधर जाके इसका फॉर्म आराम से भर सकते हैं।
तो आशा करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगेगी। आगे और इस तरह की इन्फॉर्मेशन के लिए मेरे साथ जुड़ने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ साथ बेल आइकन को दबाएं। Thank you friends.